Hello दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आपके सामने खड़ी हुई है ब्रांड न्यू Yamaha R15S का न्यू मॉडल। जी दोस्तों, ये R15S का न्यू मॉडल है। दोस्तों ये R15S का लेटेस्ट मॉडल भी आप इसे कह सकते हैं, जिसे हम E20 BS6 norms के नाम से जानते हैं। सो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम इस बाइक का डिटेल रिव्यू करने वाले हैं। क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में इस बाइक आप खरीद सकते हैं, सारी चीज़ आपको मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों अगर आप इस बाइक के बारे में जानना चाहते हो तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। मैं कोशिश करूँगा आपको इतना डिटेल में बताऊँ कि आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। सो आज की वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोस्तों R15S के बारे में जानना चाहते हो तो फिर इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। दोस्तों आपको मैं क्लियर कर दूं, ये बाइक आपको एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है 1,67,000, 1,67,000 रुपये के आसपास की आपको ये एक्स रूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के ऑन रोड प्राइस के बारे में, तो आपको मैं क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के RTO and insurance charges में फ़र्क होता है। दोस्तों ये बाइक आपको मतलब ऑन रोड प्राइस हमारे लगभग आ रही 2 लाख रुपीज़ के आसपास की ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। अब डिपेंड करता है दोस्तों आप लोगों के बाइक, आप लोगों के मतलब स्टेट एंड सिटी में इसका क्या प्राइस, अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के डिटेल रिव्यू में। सबसे पहले दोस्तों आपको उसका फ्रंट डिज़ाइन में आपको दिखाता हूँ। फ्रंट डिज़ाइन इसका बहुत ज़्यादा सुपर्ब है। हालांकि आपको बता दूँ इसमें दो कलर आते हैं, एक ब्लैक आता है जो कि आप देख पा रहे हैं ये मैट कलर है, और इसमें आपको एक ब्लू आता है जो कि ग्लॉसी फिनिश आता है, वो भी काफ़ी प्यारा लगता है। ठीक, पहले दोस्तों मैं आपको इसकी ऑन करके दिखा देता हूँ लाइट। जी ऑन करके लाइट दिखाऊंगा। देखिए मैं यहाँ पे की ऑन कर देता हूँ। जैसे आप की ऑन करेंगे सबसे पहले दोस्तों इस बाइक में आपको LED जो DRL light है वो आपको बाइक में देखने को मिलता है, जो कि बहुत ज़्यादा बेहतरीन और बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। मेन लाइट में दोस्तों इस बाइक में आपको फुली जो LED light है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो लाइट है इस बाइक में ऑफर की हुई है। लाइट की क्वालिटी प्लस विजिबिलिटी आपको बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। नो डाउट दोस्तों यहाँ पे कंपनी ने अच्छी लाइट यहाँ पे ऑफर की हुई है। मेन लाइट में आपको बाइक में फुली LED light मिलेगी और इसकी लाइट की इल्यूमिनेशन एंड विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है। I don't think आपको यहाँ पे कोई ज़रूरत है एक्स्ट्रा फॉग लाइट लगाने की, क्योंकि लाइट एक्चुअल में दोस्तों इस बाइक की बहुत ज़्यादा अच्छी है। ठीक, चलिए वही दोस्तों बात करूँ इस बाइक के फ्रंट सस्पेंशन सिंगल लैप के बारे में, तो वो आपको यहाँ पे बल्ब देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों फ्रंट में इसमें आपको जो सस्पेंशन मिलेंगे आपको टेलीस्कोपिक देखने को मिलेंगे। सस्पेंशन की जो क्वालिटी वो भी आपको बहुत अच्छी मिलेगी। टायर साइज दोस्तों फ्रंट में आपको 180 के आसपास का टायर साइज देखने को मिलेगा। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में दोस्तों स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको डुअल चैनल एंटीलॉक जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो आपको बाइक में देखने को मिलता है। दोस्तों ABS है जो कि डुअल चैनल ABS आपको बाइक में देखने को मिलेगा। एंड वो दोस्तों बात करें प्लेट साइज के बारे में, तो फ्रंट में आपको 282 mm के आसपास की जो प्लेट साइज है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। अब चलते हैं इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन की तरफ। आपने देखा दोस्तों काफ़ी अच्छी ब्रेकिंग आपको बाइक में मिल रहा है। इंजन टाइप में इस बाइक में आपको 155 cc का liquid cool 4 stroke SOHC single cylinder जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा।
बात कर ले दोस्तों इस बाइक के पावर एंड टॉर्क के बारे में। ये बाइक मैक्सिमम पावर में 18.5 का PS power generate करती है एंड 14.2 के आसपास का जो न्यूटन मीटर टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाएगा। यानी कि दोस्तों बाइक में आपको जो पावर एंड टॉर्क है वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे काफ़ी अच्छी पावर एंड टॉर्क ऑफर की हुई है। कूलिंग सिस्टम में लिक्विड कूल इंजन मिल जाता है। फ्यूल सिस्टम में बाइक में आपको FI देखने को मिल जाता है, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। और मैं दोस्तों आप लोगों को बता दूं इस बाइक में आप लोगों को 6 गियर देखने को मिलेंगे। इसमें आपको स्लीपर क्लच भी देखने को मिलता है। यामाहा की VVA technology, जिसे कहते हैं variable volume equation, VVA technology होने की वजह से इस बाइक की जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। मतलब कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो है पावर इस बाइक पे ऑफर किया हुआ है। और यामाहा की बाइक है तो जाहिर सी बात है दोस्तों, यहाँ पे कोई डाउट नहीं, यामाहा की जो क्वालिटी है भाई आपको बहुत सुपर देखने को मिलेगी। प्लस R15 की S की बैचिंग प्लस वर्जन 3 की बैचिंग मिल रही है। हालांकि R15S और वर्जन 3 में कोई फर्क नहीं जाता, बट फिर भी कंपनी ने दिया हुआ है। बात करें इस बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं ये बाइक मिनिमम आपको जो माइलेज निकाल कर देती है वो निकाल कर देती है 40 के आसपास का माइलेज आपको इस बाइक पे देखने को मिल जाता है। ये बड़ी बात है भाई, इतना अच्छा परफॉर्मेंस के बाद 40 का माइलेज निकालना मतलब इतना ईजी काम नहीं है। बट ये बाइक आपको 40 का जो माइलेज है वो भी आपको बाइक पे निकालने को मतलब निकाल कर दे देगी। वही दोस्तों आप लोग को बता दूं इस बाइक में आपको मिनिमम जो है टॉप स्पीड 110 किलोमीटर, सॉरी यार 140 किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड आपको उसको मिलेगी। 0 to 100 में दोस्तों इस बाइक को मेरे हिसाब से जो लगता है वो लगता है लगभग 10 सेकंड के आसपास की 0 to 100 लगेगा। अब आते हैं रियर प्रोफाइल में। टेल लाइट में दोस्तों इस बाइक में आपको LED जो टेल लाइट है आपको बाइक में देखने को मिलेगी। कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो टेल लाइट है दोस्तों इस बाइक में ऑफर किया हुआ है। टेल लाइट में आपको LED मिलता है जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा आपको बाइक में देखने को मिलेगा। वह आपको बता दूँ रियर में दोस्तों इस बाइक में आपको 140/70 के टायर से जाते हैं। रियर में आपको बाइक में 220 mm के आसपास की जो डिस्क प्लेट है तो आपको बाइक में रियर में देखने को मिलेगी। प्लस ये बाइक का एग्जॉस्ट है ये आपको वहाँ पे बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। कंपनी ने काफ़ी अच्छा जो एग्जॉस्ट है बाइक पे ऑफर किया हुआ है। बात करें सीट के बारे में, सीट में दोस्तों इस बाइक में आपको सिंगल सीट आता है। R15S और R15 version 3 में यही फ़र्क है। इसमें आपको सिंगल सीट आता है, उसमें आपको लोगों को नॉर्मल सीट देखने को मिलता था। बस यही एक आपको फ़र्क जो है दोनों बाइक में देखने को मिल जाता है। बाकी और R15S and R15 version 3 में आपको कोई भी फ़र्क देखने को नहीं मिलता। ठीक, चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के फ्रंट। पहले आप देख पा रहे हैं E20 की बैचिंग मिल रही है, टैंक में भी आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा। डिज़ाइन काफ़ी मैट कलर है, काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन आपको मिलती है। अब चलते हैं यहाँ पे R15 की बैसिंग मिलती है, बैसिंग मिल जाती है। अब चलते हैं दोस्तों इसके स्पीडोमीटर की तरफ। सबसे पहले दोस्तों आप की देख लीजिए, कुछ इस टाइप का की आपको बाइक में देखने को मिलेगा। दोस्तों स्पीडोमीटर में इस बाइक में आपको फुली डिजिटल मीटर देखने को मिलेगा, जिसमें आपको काफ़ी सारे फीचर देखने को मिलते हैं, जैसे स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, ओडोमीटर है, क्लॉक है, ABS light है, फ्यूल गेज है, सर्विस रिमाइंडर है, लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर है, सर्विस रिमाइंडर है। ये सारे फीचर भी आपको बाइक में देखने को मिलेंगे। फीचर वाइज बहुत अच्छी है। प्लस यहाँ पे आपको दो स्विचेस मिलते हैं, इनसे आप इसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलता, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपको उसमें नहीं मिलेगा। इसमें पास ही लो में टर्न सिग्नल Right hand engine tilt plus self का स्विच आपको बाइक में मिलेगा। बात करें डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में, बाइक की ओवरऑल लेंथ है दोस्तों 1990 mm का, ओवरऑल भी है 725 mm का, ओवरऑल हाइट है 1135 mm की, ग्राउंड क्लियरेंस 170 mm का, सीट हाइट है 815 mm की, व्हील बेस है 1325 mm का, कर्व वेट है 142 kg का, फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको 11 लीटर के आसपास की मिलेगी। सो इधर दोस्तों ब्रांड न्यू Yamaha R15S का complete specification review. I hope दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।